Hello everyone, my name is Vikas and welcome back to my channel. तो आइए देख लेते हैं निफ्टी में कल ऐसे कौन से लेवल होंगे जहां पे हम ट्रेड कर सकते हैं, उनके की लेवल जान लेते हैं। उससे पहले बात कर लेते हैं जो मैंने कल स्टॉक्स बताए थे उनमें किस तरीके की मूवमेंट रही है, किस तरीके से उसमें ट्रेड बन सकता था। चलिए देख लेते हैं। पहला स्टॉक था हमारे पास L T T S. L T T S के अंदर मैंने कहा था जैसे ही ये इसके ऊपर जाए हम इसके अंदर बाइंग साइड जाने वाले थे, पर ये इसके ऊपर गया नहीं, इसके ऊपर क्लोज नहीं दिया और यहाँ से सेल आ गया। हम यहाँ पे सेल भी करते तो भी अच्छा पैसा बनाते। तो अगला स्टॉक था हमारे पास आईसीआईसीआई बैंक। इसके अंदर मैंने कहा था कि अगर ये ट्रेंड लाइन के आसपास हमें कोई नेगेटिव कैंडल बनती नजर आएगी हम इसके अंदर शॉर्ट करेंगे, या फिर यहाँ से डब्लू पैटर्न बनता तो हम इसके अंदर बाइंग साइड बनाते, सेल करते, इसमें पैसा मिलता। तो अगला स्टॉक था हमारे पास अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट के अंदर मैंने कहा था कि अगर ये इसके ऊपर क्लोज देता है तो हम बाय साइड जाएंगे, या फिर इसके नीचे, इसके नीचे क्लोज देगा तो हम सेल साइड जाएंगे, या तो फिर इस रेजिस्टेंस के पास हमें कोई नेगेटिव कैंडल बनेगी तो हम अपनी हाफ क्वांटिटी के अंदर सेल कर सकते थे। चलो देख लेते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक था हमारे पास सन फार्मा। सन फार्मा के अंदर कहा था जैसे ही ये रेजिस्टेंस तोड़ेगा, ऊपर क्लोज देगा, हम लोग बाय करते, बाय करते कम से कम यहाँ तक हम लोग टारगेट ले सकते थे। अगला स्टॉक था लुपिन। लुपिन के अंदर मैंने कहा था इसको क्लोज करे, ब्रेक करके क्लोज करे, पंद्रह मिनट सस्टेन करे, उसके बाद हम इसमें बाय साइड जाते हैं, पर इसने किया नहीं, इसने यहीं से रेजिस्टेंस लिया और लगातार गिरना शुरू। तो आइए देख लेते हैं अब निफ्टी को कि कल उसके कौन से लेवल होंगे जहां पे हम ट्रेड कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि निफ्टी में आज के दिन ये लगातार यहाँ सस्टेन करने के बाद इसने डाउन साइड में फॉल दिया, इसके अंदर हम अच्छा पैसा बनाते हैं। और नीचे जो हमारा लगातार सपोर्ट आ रहा है पीछे से, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ सपोर्ट, ये हमारा सपोर्ट है इस एरिए का, अगर आपको दिखेगा ये वाला एरिया का जो सपोर्ट है ये हमें नज़र आ रहा है, ठीक है। ये पीछे भी है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी लगातार जा रहा है। इस एरिया पे सपोर्ट अभी लिया है निफ्टी। कल हम क्या कर सकते हैं, कल अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद, क्योंकि कल है शुक्रवार, महीने का पहला दिन, तो कुछ नए ऑर्डर मार्केट के अंदर आएंगे, वो बाइंग के भी हो सकते हैं, सेलिंग के भी हो सकते हैं, I don't know. अब कल ऐसा होगा कि कल का दिन अगर मार्केट इसके अंदर रह जाती है, या फिर जो हमारा ये एरिया है ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन होएगा, ठीक है। इसके अंदर ही हम लोग नो ट्रेडिंग जोन के अंदर ही हमारा एरिया आने वाला है, ये वाला एरिया, इसके अंदर हम ट्रेड नहीं कर सकते क्योंकि ये एक वोलेटिलिटी एरिया हो सकता है। इसके ऊपर अगर कल निकल जाता है तो हम बिल्कुल बाय साइड जाएंगे, हाँ। और अगर इसके नीचे आ जाता है फिर निफ्टी में एक फिर से एक अग्रेसिव सेल देखने को मिल सकता है हमको, वो भी निफ्टी सोलह चार सौ तक के लेवल के लिए हम आराम से इसके अंदर एक हफ्ते या डेढ़ हफ्ते के अंदर ये फिर, फिर से निफ्टी डाउन साइड आ सकती है। कल इसके अंदर ट्रेड करने के लिए क्या हो गया, फ्लैट ओपन होता है, नो ट्रेडिंग जोन के अंदर रह जाएगा, उसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है, इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलता है, ऊपर साइड जाएंगे। अगर इसको नीचे साइड, नीचे साइड ब्रेक कर देता है तो हम इसमें शॉर्ट साइड जा सकते हैं, पी साइड जा सकते हैं। चलो देख लेते हैं अब बैंक निफ्टी की बात के बारे में बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी जैसा हमें नज़र आ रहा है ये भी सेम निफ्टी की तरह ही लगातार कुछ देर रेंज में रहने के बाद, पर यहाँ पे हमको एक सपोर्ट था उसने तोड़ने के बाद इसने एक अच्छा फॉल दिया, पर ये कुछ देर रेंज में रहने के बाद फिर ये ऊपर गया और एक कर्व शेप में नज़र आ रहा है। अब कल इसके अंदर हमको नज़र आ रहा है, अगर ध्यान से देखा जाए ये एक ऐसा शेप नज़र आ रहा है कर्व शेप में, ठीक है, कर्व शेप में नज़र आ रहा है और यहाँ पे एक ऐसा बन रहा है। कल अगर यहाँ पे एक ऐसा बन जाता है तो ये एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन हो जाएगी। अगर ऊपर निकलता है हम इसके अंदर बाइंग साइड जा सकते हैं, पर याद रखना जब हमारा आज का जो हाई है वो तोड़ेगा तभी, ठीक है, जो आज का हाई तोड़ेगा तभी, और सेल साइड जाएंगे हम इसके नीचे, ये हमारा हो जाएगा नो ट्रेडिंग जोन, ठीक है, इसके अंदर हम ट्रेड नहीं करेंगे। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है इस एरिया में रहता है कोई कुछ नहीं करेंगे। सपोज अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो यहाँ कहीं हमें डब्ल्यू पैटर्न से ऊपर हम जा सकते हैं, यहाँ तक हम रखेंगे अपनी हाफ क्वांटिटी, इसके ऊपर रखेंगे अपनी फुल क्वांटिटी। और अगर गैप डाउन हो जाता है तो वेट करना ही जो हमारा रेजिस्टेंस है यहाँ पर आके एक एम पैटर्न बने तो हम डाउन साइड के अंदर ट्रेड करने वाले हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास अपोलो हॉस्पिटल। अपोलो हॉस्पिटल अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये हमको लगातार इतने देर से ये रेंज के अंदर बनता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अंदर हम इंतज़ार करेंगे कि जब ये हमारा हाई जैसे ही चौवालीस सौ छः ब्रेक होएगा हम इसके अंदर बाइंग साइड जा सकते हैं, नहीं तो ये अभी अपने रेजिस्टेंस पे खड़ा है। हो ना हो इस प्राइस, यहाँ पर प्राइस में अक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन दोनों हुई हो क्या हमें पता नहीं है। पता कब लगता है? जब प्राइस का अगला मूव हमको दिखता है, ठीक है। कभी भी प्राइस को दिखने पे ट्रेड करना चाहिए, लगने पे नहीं, ठीक है। इस बात को याद रखना कि हमें लगता है कि भाई प्राइस यहाँ से ऐसा जा सकता है, कभी नहीं ऐसा। जब तक प्राइस खुद ना बोले कि भाई मैं यहाँ से गिरने के लिए रेडी हूँ, तब तक प्राइस के अंदर हाथ नहीं डालना। जब प्राइस खुद कहे कि हाँ भाई मैं यहाँ से गिरने वाली हूँ, तब हम हाथ डालेंगे, नहीं तो हम हाथ नहीं डालेंगे। अब कल अगर ये यहाँ से नीचे आ जाता है तो हम इस अंदर सेल करेंगे, नहीं तो ये हो सकता है कल भी इसी रेंज के अंदर रह जाए, ठीक है, ये ऐसा हो सकता है। तो इंतज़ार करना, इसके ऊपर बाय करेंगे, इसके नीचे सेल करेंगे, बीच में हो जाएगा छोड़ देंगे, इग्नोर कर देंगे। तो चलिए देख लेते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक हमारे पास पॉलीकैब। पॉलीकैब के अंदर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये गैप अप ओपन होने के बाद थोड़ा सा ऊपर गया और फिर यही ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेके नीचे भी आया, पर ये लगातार इस एरिए में इसने क्या किया, वेट किया, प्राइस में अक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन हुई और पता कब लगा कि जब ये ब्रेकआउट हुआ तब हमको पता लगा कि हाँ भाई इसके अंदर एक्यूमुलेशन हुई थी, ना कि डिस्ट्रीब्यूशन। अगर डाउन साइड ब्रेक ब्रेक कर देता तो ये डिस्ट्रीब्यूशन के केस में आता। अभी ये ऊपर साइड ब्रेक किया है तो ये एक्यूमुलेशन केस में आएगा। सेम इसी तरह मतलब अगर हम देखेंगे इसके अंदर भी तो अभी इसमें कुछ भी कहना मुश्किल है जब तक ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन ना दे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अब इसके अंदर हम कल क्या ट्रेड करेंगे। कल जैसे देख सकते हैं कि ब्रेकआउट तो हो चुका है, अब कल वेट करेंगे कि इस लेवल के अगर ये इसी लेवल के पास खुलते ही ऊपर जाना शुरू करता है तो हम पहली कैंडल का वेट करेंगे, उसका हाई क्रॉस करते ही हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। या तो फिर इंतजार करेंगे अगर ये नीचे आके यहाँ डब्ल्यू पैटर्न बनाता है तो हम इसके अंदर अपनी बाय साइड जा सकते हैं, सेल इसके अंदर इग्नोर करना, ठीक है, ओनली बाय साइड। चलो देख लेते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारे पास विप्रो। विप्रो के अंदर अगर देखा जाए तो ये भी अभी एक अपने सपोर्ट के पास खड़ा है, ठीक है। कल अगर ये इस सपोर्ट को ब्रेक करता है नीचे साइड तो हम सेल करेंगे, नहीं तो हो सकता है कि ये यहाँ पे कुछ देर तक और हवर करे, रेंज में रहे और उसके बाद फिर ब्रेक डाउन दे, क्योंकि जितनी देर तक ये हवर करता रहता है प्राइस में उतना बढ़िया अक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन होता रहता है और जब भी ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होता है वो सस्टेनेबल होता है प्राइस के अंदर, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, याद रखना।
जब ये नीचे साइड जाएगा तभी जाके हम इसके अंदर ट्रेड करेंगे। हाँ, अगर हो सकता है कि यहाँ पे ये सपोर्ट लेने के बाद ऊपर भी उठ सकता है तो इसके अंदर हाफ क्वांटिटी रख के हम ट्रेड करेंगे, पर मैं तो इसके अंदर बाइंग नहीं करने की सलाह दूंगा, ठीक है। मैं कहूँगा कि सेल की साइड जाओ, क्योंकि अभी आज पूरा दिन ये बहुत बढ़िया ट्रेंडिंग में नीचे आया है, इसलिए। चलिए देख लेते हैं अब अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारे पास अडानी पोर्ट्स। अडानी पोर्ट्स के अगर देखा जाए तो ये भी एक बहुत ही बढ़िया शार्प, तो ये भी एक बहुत बढ़िया शार्प सेलिंग आई है इसके अंदर भी। अब इसके अंदर देखा जाए अगर ये इसको ब्रेक करके यहाँ के अंदर क्लोज कर देती है तो हम इसमें आराम से 800 तक के लेवल के लिए टारगेट बनाएंगे। जैसे ही ये इसको ब्रेक करेगा हम इमीडिएट सेल करेंगे 800 तक के टारगेट के लिए। और हाँ, अगर ये मान लो यहाँ से ऊपर उठ जाता है तो हम इसके अंदर अपनी हाफ क्वांटिटी रख के बाय ज़रूर करेंगे इस लेवल तक के लिए, छोड़ेंगे नहीं, बाय करेंगे पर हाफ क्वांटिटी के अंदर। चलो देख लेते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारे पास आईसीआईसीआई बैंक। ये हमारे पास आज भी था क्योंकि आज भी इसने बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया। अब अगर ये भी दिख रहा है कि ये भी अपने सपोर्ट के पास हवर कर रहा है, लगातार दो बार इसने सपोर्ट लिया भी है। कल अगर ये इसको ब्रेक करके नीचे सस्टेन करता है, हम इसके अंदर सेल साइड जा सकते हैं बिल्कुल। अगर नहीं किया तो ये हो सकता है इसी रेंज के अंदर रह सकता है। बाइंग कब करेंगे? बाइंग हम लोग इसके अंदर जब तक यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न, याद रखना डब्ल्यू पैटर्न ना कि अगर ऐसा पैटर्न, जब तक डब्ल्यू पैटर्न नहीं बनेगा हम इसके अंदर बाइंग साइड नहीं जाएंगे। ये हमारा सही है, ये हमारा गलत होएगा, ठीक है। डब्ल्यू पैटर्न बनने के बाद इसके अंदर हम बाइंग साइड जाएंगे। चलो चलिए देख लेते हैं अगला स्टॉक। अगला स्टॉक है हमारे पास पीवीआर लिमिटेड। इसके अंदर भी अगर देखेंगे तो ये भी अभी प्राइस के रेजिस्टेंस के पास अपने हवर कर रही है, ठीक है। अब इसके अंदर अगर कल ब्रेकआउट होता है बढ़िया सा तो इसके अंदर बाइंग हम करेंगे ओनली जब 1800 का लेवल पार हो जाएगा तभी, जो कि कल अगर करना भी तो हाफ क्वांटिटी के अंदर बाय करना 1800 लेवल, क्योंकि एक क्रूशियल लेवल है, राउंड राउंड फिगर एरिया है, तो वहाँ पे अक्सर कुछ कॉल राइटर बैठे रहते हैं गिराने के लिए, इस बात का ध्यान रखना। तो हो सकता है वहाँ से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग या फिर डाउन साइड फॉल हमको फॉल देखने को मिल सकता है। तो अगर ये इसको ऊपर जाता है तो हम अपनी फुल क्वांटिटी रखेंगे 1810 के ऊपर, अगर नहीं जाता तो हम अपनी हाफ क्वांटिटी रख के ऊपर साइड ट्रेड करेंगे। और अगर कल ये यहाँ से इसको ब्रेक जैसे ही करेगा हम अपनी फुल क्वांटिटी रख के डाउन साइड में ट्रेड करने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, ये स्टॉक्स के एनालिसिस थी जिनके ऊपर हम कल ट्रेड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी एनालिसिस अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो कर दे लाइक, चैनल कर ले सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में। Till then good bye, thank you, thanks for watching, love you.